देशभर में कोरोना वारस का संकट लगातार बढ़ता जा रहा है इसी बढ़ते खत्रे के चलते सरकार ने लॉगडाउन का 3 मई तक का एलान कर दिया है लेकिन कोरोना वारस से निपटने के लिए पुरा देश एक हो गया है आम हो या खास सभी लोग अपने अपने तरीके से जंग में अपना सही उग दी रही है प्रधान मतरी नरेंद्र मूदी की लोगों से इस लड़ाई में साथ देने की अपील के बाद उनके संसदी शेत्र वारणासी में दिव्यांग और कुष्ठ रोग्यों ने भीक में मिले 300 रुपे प्रधान मतरी केर फंड में दान कर दि पीएम मूदी ने पीएम केर फंड में सही उग करने की अपील की थी जिसके बाद देश भर से कई बड़ी हस्तिया समेत आम लोगों ने भी अपना यूग दान दिया बता दें कि आपको जानकर हैरानी होगी कि वारणासी में रहने वाले 35 परिवारों के 50 वो लोग भी आ ग करीब 300 रुपे पीएम केर फंड में दान किये हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे कि कोरोना वारस के बढ़ते खत्रे को देखते हुए प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने देश में लॉग डाउन तीन मही तक बढ़ा दिया है इस बात की जानकारी पीएम मोदी ने आज यहने मंगलवार कुदेश को संबोधित करने की दौरान दी है